नमस्कार साथियों, TEACHERSHIP में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। साथियों, इस video के माध्यम से आप सभी का सात नंबर अर्थात सेवन मार्क्स का प्रैक्टिस हो जाएगा। और क्यों होगा आप खुद देख सकते हैं। यह पूरा क्वेश्चन इस यूनिट पर रहेगा, देख सकते हैं पहला यूनिट पर रहेगा गणित की प्रकृति, जिसमें इतने सारे टॉपिक हैं और जिसको हमने बारी-बारी हमने इसके पूर्व वीडियो में शामिल भी किए हैं, जिसमें से सात नंबर अर्थात सेवन मार्क्स का प्रश्न पूछा जाता है। और ये देखा जाए तो 2012 से लेकर 2023 तक पूछा गया प्रश्न इस वीडियो में शामिल रहेगा। पूरे Top 51 क्वेश्चन देखेंगे जो बार-बार पूछा गया है। साथियों, निश्चित रूप से यह CGTET और शिक्षक भर्ती दोनों में सात नंबर का पूछा जाता है, इसलिए यह वीडियो बेहद इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो चलिए साथियों, हमारा पहला क्वेश्चन है, गणितीय विचार निम्न क्रम में विकसित किए जा सकते हैं। साथियों याद रखिएगा, यह Top 51 एग्जाम में पूछा गया प्रश्न रहेगा जो आप सभी के प्रैक्टिस के लिए बहुत ही बेहतर साबित होगा। इसलिए आप सभी मेरे साथ ऑप्शन को ध्यान से देखिएगा और उत्तर अपने मन में या कमेंट के माध्यम से भी बता सकते हैं। तो निश्चित रूप से पहला ऑप्शन देखते हैं। यह जो शॉर्ट में दिया है उसका मतलब ये है चित्र है, प्रतीक है, या भाषा है, या अनुभव है। सभी जो है इसका क्रम सभी ऑप्शन में आपको दिखाई दे रहा है। तो निश्चित रूप से जो गणितीय विचार निम्न क्रम में विकसित किए जाते हैं वो आपको ऑप्शन डी के माध्यम से दिखाई दे रहा होगा। सबसे पहले गणितीय विचार अनुभव के रूप में देखा जाता है, फिर भाषा विकसित होती है, फिर चित्र के माध्यम से, फिर प्रतीक। आइए हम इसका डिटेल समझते हैं। यहाँ तो इसका आंसर जो है साथियों ऑप्शन डी होगा। डिटेल समझने पर आपको निश्चित रूप से मालूम होगा कि गणित सीखना एक निरंतर प्रक्रिया है। बच्चों में ठोस अनुभवों का क्रम होना चाहिए। तो निश्चित रूप से ठोस वस्तु के साथ अनुभव अर्थात पहला अनुभव आना चाहिए, फिर दूसरा अनुभव को व्यक्त करने के लिए भाषा का प्रयोग, फिर तीसरा अनुभव को चित्रों के माध्यम से दिखाना, फिर अनुभव को अनुभव का लिखित प्रतीकों द्वारा व्यापिकी व्यापकीकरण। तो याद रखिएगा, पहला आएगा अनुभव, फिर भाषा, फिर चित्र, फिर प्रतीक। अर्थात हमारा जो ऑप्शन डी दिखाई दे रहा है निश्चित रूप से यही इसका आंसर होगा। याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है साथियों। यह सीजी व्यापम टेट थ्री में प्राइमरी टेट के लिए 2016 में पूछा जा चुका है और भी पूछा गया है एक अन्य तरीके से। देखिएगा, इसी प्रश्न को पूछा गया है, गणितीय विचार विकसित करने के लिए अनुभव, प्रतीक, चित्र, भाषा इनका उपयोग निम्न क्रम में किया जाता है। तो इसी प्रकार का प्रश्न है जो 2022 में आ, मिडिल टेट के लिए पूछा गया है, वर्ग दो के लिए पूछा गया है। तो निश्चित रूप से साथियों इसका आंसर भी वही होगा, अनुभव, भाषा, चित्र, प्रतीक, ऑप्शन डी ही इसका आंसर होगा। याद रखिएगा, जो अन्य तरीके से थोड़ा बदलाव करके यह प्रश्न पूछा गया है 2022 में वर्ग दो के लिए। आगे बढ़ते हैं।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणितीय संक्रियाओं को सरल, तेज और मशीनी बनाता है। साथियों, यह सभी क्वेश्चन हम पहले भी वीडियो में कर चुके हैं। जब अलग चैप्टर वाइज हम इसको पढ़े थे तो हर चैप्टर होने के बाद, कॉन्सेप्ट के बाद आपको वीडियो में MCQ कराया जाता था। निश्चित रूप से अब सभी को मिलाकर हम एक साथ आपको एक मेगा क्लास के रूप में आप आपको प्रस्तुत कर रहे हैं प्रैक्टिस के लिए। तो निश्चित रूप से इसका जो आंसर होगा साथियों, ऑप्शन सी होगा, प्रतीक और एल्गोरिथम होगा, जो सीजी व्यापम असिस्टेंट टीचर के लिए 2019 में पूछा गया है। तो याद रखिएगा, इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, निम्न में से किसका विकास स्कूल में गणित शिक्षा का उद्देश्य नहीं होना चाहिए? ऑप्शन ए है निर्णय लेने की शक्ति, ऑप्शन बी है वैज्ञानिक सोच, ऑप्शन सी है याददाश्त क्षमता, ऑप्शन डी है विश्लेषण की क्षमता। यह 2016 में प्राइमरी टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है। तो उद्देश्य नहीं होना चाहिए पूछा जा रहा है, आ, वि, आ, किसका विकास स्कूल में गणित शिक्षा का उद्देश्य नहीं होना चाहिए। तो याद रखिएगा, याददाश्त क्षमता को बढ़ाना अर्थात रटने की क्षमता को बढ़ाना यह गणित शिक्षा का बिल्कुल भी उद्देश्य नहीं है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अगर हम एक तरह की दाल पकाना जानते हैं तो इसी तरीके से प्रेशर कुकर का इस्तेमाल करके हम अन्य दालों को भी पका सकते हैं। यह प्रक्रिया कहलाती है, जो असिस्टेंट टीचर 2019 में सहायक शिक्षक के लिए पूछा गया प्रश्न है साथियों। इसका आंसर ऑप्शन सी होगा, व्यापकीकरण होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए किस कथन की सत्यता की कसौटी की जांच केवल आनुभविक तरीके से की जा सकती है? ऑप्शन ए देखते हैं, पानी 100 अंश सेंटीग्रेड सेल्सियस पर उबलता है। ऑप्शन बी है, मोरनी सितंबर के आसपास अंडे देती है। ऑप्शन सी है, 12 4 से पूर्णतः विभाजित होता है। और ऑप्शन डी है, दो विषम संख्याओं का योग हमेशा एक सम संख्या होता है। याद रखिएगा साथियों, ये बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न है। सहायक शिक्षक 2019 में जो एग्जाम हुआ था सहायक शिक्षक के लिए, उसमें पूछा गया है। इसका आंसर जो होगा ऑप्शन बी होगा, मोरनी सितंबर के आसपास अंडे देती है। उसे अनुभविक तरीके से सिद्ध किया जा सकता है, जांच किया जा किया जा सकता है। आइए अन्य कथनों पर विचार करते हैं इसके डिटेल डिटेल के माध्यम से। तो पानी 100 अंश सेंटीग्रेड या सेल्सियस पर उबलता है, यह प्रयोग के माध्यम से हम पता कर सकते हैं। दूसरा, मोरनी सितंबर के आसपास अंडे देती है, ये आनुभविक तरीके से। और 12 4 से पूर्णतः विभाजित होता है, अवलोकन करके हम इसे पता कर सकते हैं। दो विषम संख्याओं का योग हमेशा एक सम संख्या होता है, यह गणितीय तर्क के माध्यम से हम इसे प्राप्त कर सकते हैं। तो निश्चित रूप से यह अलग-अलग तरीकों से ये वाला प्रश्न भी पूछा गया है साथियों, याद रखिएगा। गणितीय तर्क दो विषम संख्याओं का योग हमेशा एक सम संख्या होता है, इसे किसके माध्यम से हम प्राप्त कर सकते हैं या बता सकते हैं, तो यह गणितीय तर्क आएगा। और इसमें जो दिया गया है आनुभविक तरीके से वो मोरनी सितंबर के आसपास अंडे देती है, अर्थात इसका ऑप्शन बी इसका आंसर है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग 360 अंश होता है, यह सोचना खालिस्तान कहलाता है। तो इसका जो आंसर होगा साथियों ऑप्शन ए होगा, व्यापकीकरण होगा, याद रखिएगा, जो सीजी व्यापम वर्ग दो के लिए 2022 में पूछा गया प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, हमारा अगला प्रश्न है, प्रतिशत डेटा के लिए किस प्रकार का ग्राफ सबसे अच्छा काम करता है? तो ऑप्शन है A pie chart, option B line graph, option C है हिस्टोग्राम, ऑप्शन डी है सचित्र ग्राफ। याद रखिएगा साथियों, वर्ग दो में प्राइमरी सॉरी मिडिल टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है। ऑप्शन ए इसका आंसर होगा पाई चार्ट। अर्थात हम इस प्रकार का जो पाई चार्ट होता है, अलग-अलग जो डेटा रहता है उसके हिसाब से खंडवार इसका प्रतिशत के माध्यम से पूछा जाता है कि ये वाला खंड 35% का, ये वाला आएगा, ये इतने परसेंट का, तो प्रतिशत के माध्यम से इस प्रकार का पाई चार्ट बनाया जाता है। तो निश्चित रूप से इसका आंसर ऑप्शन ए होगा। कुछ इसी तरीके का प्रश्न और पूछा गया था, देख सकते हैं, एक वृत्त जिसमें त्रिज्या खंड करता है जिसमें विभिन्न राशियों को निरूपित किया जाता है, तो ये भी पाई चार्ट ही आएगा। निश्चित रूप से इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं, एक अंक से गुणा करना क्या नहीं है? ऑप्शन ए है गणितीय विधि, ऑप्शन बी है गणितीय संकल्पना, ऑप्शन सी है गणितीय फलन, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका आंसर जो होगा साथियों ऑप्शन सी होगा, गणितीय फलन होगा। एक अंक से गुणा करना क्या नहीं है पूछा गया है, तो गणितीय फलन नहीं है। यह जो है CGTET मिडिल टेट के लिए 2012 में भी पूछा गया था और 17 में भी पूछा गया था। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणितीय प्रश्नों को हल करने से किसी व्यक्ति में निम्नलिखित में कौन सी मानसिक क्षमताएं विकसित होती हैं? ऑप्शन ए है पैटर्नों और संबंधों को तलाशने की क्षमता, ऑप्शन बी है स्पष्ट तरीके से व्यक्त करने की क्षमता, ऑप्शन सी है तार्किक और क्रमबद्ध तरीके से सोचने की क्षमता, और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। तो निश्चित रूप से सभी ऑप्शन यहाँ पर सही लग रहे हैं, इसलिए जो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त सभी। यह असिस्टेंट टीचर के लिए 2019 में पूछा गया प्रश्न है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शुरुआती स्कूल उस स्कूली गणित सीखा जाता है, तो ऑप्शन ए है ठोस निरूपण द्वारा, ऑप्शन बी है सांकेतिक निरूपण द्वारा, ऑप्शन सी है चित्रात्मक निरूपण द्वारा, ऑप्शन डी है मानसिक निरूपण द्वारा। अर्थात शुरुआती स्कूली अर्थात प्राइमरी में जब बच्चे एडमिशन लेते हैं, प्रारंभ में जो बच्चे सीखना प्रारंभ करते हैं वह ठोस निरूपण द्वारा सीखते हैं साथियों, याद रखिएगा ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कब कहेंगे कि बच्चे कुछ कुछ अवधारणात्मक ज्ञान ग्रहण कर लिए हैं? यह प्रश्न जो है प्रक्रियात्मक और अवधारणात्मक ज्ञान के तहत है। स्पेशली इसका सेपरेट वीडियो हमारे गणित गणित शिक्षण के वीडियो में शामिल है साथियों, आप वहां भी जाकर इसका कॉन्सेप्ट समझकर भी इसे जान सकते हैं। तो निश्चित रूप से देखे होंगे तो आपको यह प्रश्न उसमें भी मिला होगा, तो निश्चित रूप से इसमें आपको आंसर मिल जाएगा। यहाँ पर जो दिखाई दे रहा है साथियों, ऑप्शन बी जो दिखाई दे रहा है, सीखे हुए प्रक्रियात्मक ज्ञान को विभिन्न परिस्थितियों में लागू करने पर यह जो है आंसर होगा ऑप्शन बी। याद रखिएगा कि कब कहेंगे बच्चे कुछ कुछ अवधारणात्मक ज्ञान ग्रहण कर लिए हैं, तो ऑप्शन बी इसका आंसर होगा। यह असिस्टेंट टीचर 2019 में पूछा गया प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, गणित में प्रतीकों के विस्तृत प्रयोग के क्या कारण हैं? ऑप्शन देखते हैं, गणित को संक्षिप्त करना, ऑप्शन बी है गणित को स्पष्ट करना, ऑप्शन सी है गणित को एक शक्तिशाली संचार माध्यम बनाना और ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। निश्चित रूप से साथियों आप सभी इसका प्रश्न प्रश्न के माध्यम से आपको आंसर मिल गया होगा ऑप्शन डी इसका, अर्थात इसमें सभी सही लग रहा है इसलिए इसका आंसर जो है ऑप्शन डी होगा। यह असिस्टेंट टीचर 2019 में पूछा गया प्रश्न है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर गणित की पहेलियां मदद करती है। ऑप्शन ए है कक्षा के मेधावी छात्रों की पहचान करने, ऑप्शन बी है छात्रों को मनोरंजन प्रदान करने, ऑप्शन सी है समस्या सुलझाने के कौशलों को परखने हेतु और ऑप्शन डी है समस्या सुलझाने के कौशलों को प्रोत्साहन हेतु बढ़ावा हेतु। याद रखिएगा यही इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, समस्या सुलझाने के कौशलों को प्रोत्साहन देने के लिए जो है प्राथमिक स्तर पर गणित जो है गणित की पहेलियां मदद करती है, याद रखिएगा। यह भी साथियों देखा जाए तो वर्ग दो के लिए मिडिल टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है 2012 में, डी इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, गणित के पुस्तक का प्रत्येक अध्याय अभ्यास प्रश्नावली से अंत होता है, इसके पीछे की अवधारणा क्या है? याद रखिएगा पूछा जा रहा है कि गणित के जो अध्याय होता है वो अभ्यास प्रश्नावली के माध्यम से ही समापन होता है, तो इसके पीछे अवधारणा क्या है पूछा जा रहा है। ऑप्शन ए देखते हैं, सीखने का अवसर बढ़ाना, ऑप्शन बी है एकाग्रता को बदलना, ऑप्शन सी है समय का उपयोग, ऑप्शन डी है मजा और आनंद देना। तो निश्चित रूप से साथियों इसका जो ऑप्शन ए है यही आंसर होगा, सीखने का अवसर बढ़ाना, अवसर प्रदान करना, यही इसका आंसर होगा। यह सीजी व्यापम वर्ग दो के लिए 2021 में पूछा गया प्रश्न है, याद रखिएगा। अब देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्चतर कक्षाओं के सवालों की चर्चा प्राथमिक स्तर पर करने का तात्पर्य है।
ऑप्शन ए देखते हैं, आगे पढ़ने के लिए दिलचस्पी पैदा करना। ऑप्शन बी उनके कम ज्ञान के लिए हतोत्साहित करना। ऑप्शन सी है धीमा सीखने की स्थिति से विचलित करना। ऑप्शन डी है अपना ज्ञान छात्रों को प्रदर्शित करना। ऑप्शन ए इसका आंसर होगा साथियों। यह भी मिडिल टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है जो 2021 में पूछा गया है। आगे पढ़ने के लिए दिलचस्पी पैदा करना, यही इसका आंसर होगा। साथियों आपको प्रश्न सही ढंग से समझना है और साथ ही साथ उसके ऑप्शनों को भी ध्यान से पढ़ना है, तभी आप इसका उत्तर सही ढंग से दे पाएंगे। इसलिए ऑप्शन को भी शानदार तरीके से समझना बहुत ज़रूरी है। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, आज की दुनिया कंप्यूटर की क्रांति से प्रभावित है, इनकी जड़ें गणित के किस क्षेत्र के अमूर्त विचार से उत्पन्न हुई है? ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है कैलकुलस, ऑप्शन बी है अमूर्त बीजगणित, ऑप्शन सी है बुलीय बीजगणित या बुलियन बीजगणित और ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। साथियों याद रखिएगा, कंप्यूटर की दुनिया में जो क्रांति आई है वो गणित के किस क्षेत्र के अमूर्त विचार से उत्पन्न है, यह पूछा जा रहा है। तो निश्चित रूप से इसका आंसर होगा बुलियन बीजगणित, जो द्विधारी पद्धति से बना हुआ गणित है साथियों, जिसमें जीरो और वन का ही रोल होता है। याद रखिएगा, यह बुलियन बीजगणित निश्चित रूप से आप सभी जानते होंगे, यदि गणित लेकर पढ़े होंगे तो निश्चित रूप से यह इसका आंसर ऑप्शन सी होगा, बुलियन बीजगणित। यह प्रश्न भी पूछा गया है प्राइमरी मिडिल टेट के लिए, वर्ग दो के लिए पूछा गया प्रश्न है साथियों, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संकल्पना ठोस बेलन का वक्र सतह क्षेत्रफल ज्ञात करने में शामिल है? साथियों यह भी वर्ग दो टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है। तो सबसे पहले तो आप ठोस बेलन कैसे होता है देखिए, इसका चित्र के हिसाब से आप समझिएगा। ठोस बेलन में हम यह इसका ठोस बेलन है, इसमें जो इसका आधार होता है ऊपर नीचे ये वृत्त से बना होता है, अर्थात वृत्त का परिधि का भी काम रहेगा, वृत्त का क्षेत्रफल से भी काम रहेगा और इसका वक्र सतह देख सकते हैं ये आयताकार है, अर्थात आयत का क्षेत्रफल क्षेत्रफल का भी काम रहेगा। तो निश्चित रूप से इसमें तीन बिंदु जो है शामिल हैं, आयत का क्षेत्रफल, वृत्त का परिधि और वृत्त का क्षेत्रफल, और नहीं है तो चतुर्भुज का कोण, इसलिए इसमें शामिल है पूछा जा रहा है। तो इसका जो ऑप्शन सी दिखाई दे रहा है, पहला, तीसरा और चौथा, यही इसका आंसर होगा, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। यह 2019 में पूछा गया प्रश्न है साथियों। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीन भिन्न बिंदुओं का उपयोग करके निम्न में से कौन-कौन सी आकृति नहीं बनाई जा सकती? नहीं बनाई जा सकती पूछा जा रहा है, तो इसका आंसर होगा साथियों ऑप्शन डी, शंकु के माध्यम से भिन्न भिन्न तीन बिंदु बिंदु तीन भिन्न बिंदुओं का उपयोग करके निम्न में से कौन कौन सी आकृति नहीं बनाई जा सकती, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। यह भी मिडिल टेट के लिए पूछा गया 2021 में पूछा गया प्रश्न है। चलिए साथियों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बच्चों की गलतियां सीखने में मददगार हैं, यह विचार किसने दिया है? याद रखिएगा, हमने लगभग इसके पूर्व वीडियो में देखा जाए तो एक कॉन्सेप्ट गलतियों से ही सीखा जाता है, यह विचार किसने दिया था, ये कॉन्सेप्ट में आया था साथियों, तो उसमें हम बता चुके हैं निश्चित रूप से पियाजे का दिया हुआ कॉन्सेप्ट है, जिन पियाजे जी का, कि बच्चों जब गलतियां करते हैं, बच्चे जब गलतियां करते हैं तो उनकी गलतियों में भी उनके सीखने का ही जो है स्टेप्स जो है छुपा होता है, तो निश्चित रूप से गलती करके भी सीखा जाता है। यह कॉन्सेप्ट पियाजे जी के द्वारा दिया गया है। यह जो है प्राइमरी टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है 2021 में। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए देखते हैं, त्रिभुज के क्षेत्रफल का उपयोग आयत का क्षेत्रफल ज्ञात करने में लिया जाता है। ऑप्शन बी है, त्रिभुज के क्षेत्रफल का उपयोग वृत्तीय क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करने में लिया जाता है। ऑप्शन सी है ए तथा बी दोनों में। ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। निश्चित रूप से साथियों इसका पहला कथन दूसरा कथन दोनों सही हैं, इसलिए इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, ए तथा बी दोनों। यह भी वर्ग दो के लिए पूछा गया प्रश्न है 2016 में। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजी व्यंजक प्रारंभ करते समय क्या महत्वपूर्ण बिंदु बताना आवश्यक है? ऑप्शन ए है संकेतों का मूर्त वस्तुओं के लिए प्रयोग, ऑप्शन बी है संकेतों का अज्ञात वस्तुओं के लिए प्रयोग, ऑप्शन सी है संकेतों का परसंक्रिया, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। साथियों याद रखिएगा इसका आंसर ऑप्शन बी होगा, संकेतों का अज्ञात वस्तुओं के लिए प्रयोग। याद रखिएगा बीजी व्यंजक में हम बीजी व्यंजक के गणित में याद रखिएगा माना कि वह संख्या x है ऐसा हम मानते हैं, तो याद रखिएगा यह जो संकेत होती है ये अज्ञात वस्तुओं के लिए प्रयोग होता है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। तो चलिए साथियों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में सही क्रम है। साथियों याद रखिएगा इसमें कॉमा लगाना भूल गए हैं, तो याद रखिएगा इसमें जो कॉमा इस प्रकार का होगा, कॉमा लगा के पढ़ने पर ज़्यादा अच्छा रहेगा। यह जो है इस प्रकार का, तो इसमें पूछा जा रहा है कि सही क्रम कौन सा है, अधिक कोण, ऋजु कोण, प्रतिवर्ती कोण, समकोण, प्रतिवर्ती कोण, अधिक कोण, समकोण, ऋजु कोण, अधिक कोण, प्रतिवर्ती कोण, समकोण, ऋजु कोण। अर्थात जो है इसका क्रम ये पूछा जा रहा है बढ़ते क्रम में। तो साथियों याद रखिएगा आप सभी जानते हैं अधिक कोण जो होता है 90 अंश से अधिक और 180 अंश से कम का कोण होता है, अर्थात इस प्रकार का कोण जो होता है ऐसे कोण बनता है वह अधिक कोण होता है जो 90 अंश से अधिक होता है। वही ऋजु कोण की बात करें तो यह ऋजु कोण 180 अंश के कोण को बोला जाता है, याद रखिएगा। और वही प्रतिवर्ती कोण की बात करें तो यह जो है अपोजिट डायरेक्शन में घूमने लगता है, अर्थात 180 अंश से अधिक होता है और 360 अंश से कम होता है, इस प्रकार घूमने लगता है। तो यही इसका आंसर होगा साथियों। बाकी जो है क्रम देखा जाए तो वह फिट नहीं खाएगा, आप खुद देख सकते हैं समकोण जो है 90 अंश का होता है और प्रतिवर्ती कोण जो है सीधा 360 तरफ जाने लगता है, फिर अधिक कोण आता है वो फिर 90 अंश से अधिक और तीन सौ, एक सौ अस्सी से कम। तो यह सब जो है क्रम में नहीं है, क्रम में सिर्फ ऑप्शन ए दिखाई दे रहा है, यही जो है इसका आंसर होगा, याद रखिएगा। जो सीजी व्यापम वर्ग दो के लिए टेट में 2014 में पूछा गया है, याद रखिएगा। और यहाँ पर आप देख भी सकते हैं, इसका हम डिटेल में जानकारी दिए भी हैं साथियों। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित में ड्रिल कार्य का मुख्य उद्देश्य है। तो ऑप्शन ए है नए प्रत्यो प्रत्ययों को स्पष्ट करना, ऑप्शन बी है नए सूत्रों को समझना, ऑप्शन सी है गणित कौशल का विकास, ऑप्शन डी है ज्ञान का नई परिस्थितियों में प्रयोग करना। तो साथियों यह जो है निश्चित रूप से इसका आंसर कौशल वाला जो शब्द आता है वही इसका आंसर होगा। गणना कौशल का विकास करना गणित ड्रिल का मुख्य उद्देश्य है। यह वर्ग दो के लिए पूछा गया गणित और विज्ञान स्पेशली याद रखिएगा, यह वर्ग दो में गणित और विज्ञान में पूछा गया प्रश्न है 2014 में, तो याद रखिएगा ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, छोटे बच्चों में गणितीय विचार निम्न क्रम में विकसित किए जा सकते हैं। यह भी प्राइमरी के लिए 2012 में पूछा गया प्रश्न है। यह इसी प्रकार का कुछ प्रश्न ऊपर में भी देखे हैं, ये थोड़ा घुमा दिया गया है। तो निश्चित रूप से साथियों इसका निश्चित रूप से सबसे पहले ठोस वस्तुएं, फिर चित्र, फिर संकेत, यह तीनों पॉइंट में दिया गया है। ऊपर देखे थे वो चार, चार पॉइंट में था, तो निश्चित रूप से इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा। यह प्राइमरी टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है 2012 में, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, बच्चों में अमूर्त स्वर पर कार्य करने की क्षमता विकसित करने के लिए निरूपण का कौन सा क्रम सबसे अधिक उपयुक्त है? तो कुछ इसी तरह का प्रश्न है, तो इसलिए इसके जस्ट बाद में शामिल किए हैं। इसका भी आंसर वही आएगा साथियों, ठोस, चित्रात्मक और प्रतीकात्मक, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। यह भी 2021 में प्राइमरी टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है। देख सकते हैं कुछ इसी प्रकार का प्रश्न बस को घुमा दिया गया है साथियों, और यह जो है दोनों एक ही तरीके का प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीज गणित का अधिगम है। ऑप्शन ए है विशिष्टीकरण, ऑप्शन बी है व्यापकीकरण, ऑप्शन सी है अमूर्तकरण और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, व्यापकीकरण। बीज गणित का सूत्र का अधिगम व्यापकीकरण होता है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामान्यतः गणित सीखना कठिन है क्योंकि इसकी प्रकृति मूलतः अमूर्त है, बच्चे इसे पढ़ना नहीं चाहते। ऑप्शन सी है शिक्षण पद्धति त्रुटिपूर्ण है। ऑप्शन डी है गणित के अच्छे शिक्षक उपलब्ध नहीं है। साथियों याद रखिएगा इसका जो आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, इसकी प्रकृति मूलतः अमूर्त है। यह भी प्राइमरी टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है। चलिए साथियों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक डीएड प्रशिक्षार्थी ने अध्यापन अभ्यास के समय बच्चे की कॉपी में निम्नलिखित त्रुटि देखी। 62 में 48 माइनस करने पर 46 आया था उस बच्चे के कॉपी में, तो बच्चे ने क्या समझने में गलती की? चलिए इसका ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है इकाई दहाई की समझ नहीं, ऑप्शन बी है हासिल संख्या की समझ नहीं, ऑप्शन सी है शून्य की समझ नहीं, ऑप्शन डी है उधार लेने की समझ नहीं। यह प्राइमरी टेट के लिए 2012 में पूछा गया प्रश्न है, तो निश्चित रूप से इसका आंसर ऑप्शन डी होगा, उधार लेने की समझ नहीं है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गेंद संतरा जैसे त्रिविम थ्री डी थ्री डी आकार के वस्तुओं का उपयोग करके गोलाई की अवधारणा का विकास करना इस पहलू का उदाहरण है। ऑप्शन ए है सोपान क्रमिक संरचनाएं, ऑप्शन बी है विशिष्ट से व्यापक की ओर, ऑप्शन सी है मूर्त से अमूर्त की ओर, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से उपरोक्त में से कोई नहीं। तो निश्चित रूप से साथियों इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा, मूर्त से अमूर्त की ओर बढ़ना। हम मूर्त वस्तुओं जैसे कि गोलाकार वस्तुएं, गेंद, संतरा जैसे त्रिविम आकार, थ्री डी आकार के वस्तुओं का उपयोग करके गोलाई की अवधारणा को विकसित कर रहे हैं बच्चों के दिमाग में, तो यह मूर्त से अमूर्त की ओर आएगा। ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। प्राइमरी टेट के लिए 2022 में पूछा गया प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल्गोरिथम बच्चों में नहीं विकसित कर सकते। ऑप्शन ए है रटना, ऑप्शन बी है सूत्र, ऑप्शन सी है तर्क और समझ, ऑप्शन डी है ज्ञान। तो ऑप्शन ए इसका आंसर होगा साथियों, एल्गोरिथम जो है बच्चों में रटना विकसित नहीं कर सकते, ऑप्शन ए इसका आंसर होगा। प्राइमरी टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, बच्चों में गोलाई की अवधारणा धीरे धीरे विकसित होती है। तो निश्चित रूप से अभी ऊपर हम इसका प्रश्न देखे हैं, यह 2012 में पूछा गया प्रश्न है। मूर्त से अमूर्त की ओर ये भी आएगा, इसका आंसर होगा ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा आयतन की अवधारणा सीखने के लिए सही परामर्श नहीं है? एक गेंद, एक लोहे की पेटी, धागे का टुकड़ा, पानी की टंकी। साथियों याद रखिएगा, आयतन अर्थात स्थान घेरना। यदि कोई वस्तु स्थान घेरता है तो वह उसका आयतन होगा। तो एक गेंद जो है आयतन समझाने के लिए निश्चित रूप से सही होगा, लोहे की पेटी भी, पानी की टंकी भी, और नहीं होगा तो धागे का टुकड़ा। तो निश्चित रूप से यही इसका आंसर होगा ऑप्शन सी।
आगे बढ़ते हैं, अमूर्त गणित के अधिगम का प्रथम चरण प्रारंभ होता है। ऑप्शन ए है प्राथमिक स्तर पर, ऑप्शन बी है माध्यमिक स्तर पर, ऑप्शन सी है उच्चतर माध्यमिक स्तर पर, ऑप्शन डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो अमूर्त गणित के अधिगम का प्रथम चरण होता है ऑप्शन ए प्राथमिक स्तर, इसका आंसर आएगा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन एक भारतीय गणितज्ञ नहीं है? ऑप्शन देखते हैं साथियों, सारंगदेव, ऑप्शन बी है महावीर, ऑप्शन सी है बौधायन, ऑप्शन डी है ब्रह्मगुप्त। याद रखिएगा साथियों, रहने के लिए यह सभी भारतीय है, लेकिन यहाँ पर भारतीय गणितज्ञ पूछा गया है। तो महावीर जी जो है भारतीय गणितज्ञ की श्रेणी में आते हैं, बौधायन, ब्रह्मगुप्त ये सभी आते हैं, लेकिन सारंगदेव जी है एक, अ, संगीतकार है, याद रखिएगा, इसलिए इसका आंसर जो है ऑप्शन ए होगा सारंगदेव। महावीर, बौधायन और ब्रह्मगुप्त भारतीय गणितज्ञ है, जबकि, अ, सारंगदेव एक संगीतकार है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से गणित का संबंध किससे नहीं है? तो ऑप्शन ए है शुद्धता, ऑप्शन बी है विशिष्ट क्रम, ऑप्शन सी है विस्तारित अभिव्यक्ति, ऑप्शन डी है स्वरूप। तो याद रखिएगा इसका जो आंसर होगा ऑप्शन सी होगा। यह जो है शुद्धता, विशिष्ट क्रम, स्वरूप, यह सभी गणित की प्रकृति में आता है, गणित किससे संबंध रखता है, और नहीं है तो विस्तारित अभिव्यक्ति, यह इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। आगे बढ़ते हैं, रोहित को अनुभव होता है कि वर्ग एक समचतुर्भुज और आयत दोनों है, यह चिंतन किस चरण से है? तो याद रखिएगा इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा, संबंध से होगा। दोनों रोहित जो है समचतुर्भुज और आयत दोनों में संबंध स्थापित करके वह इस चिंतन के चरण पर है, याद रखिएगा, तो संबंध इसका आंसर होगा। यह प्राइमरी टेट के लिए 2022 में पूछा गया प्रश्न है, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोच की वृद्धि और गणितीय संकल्पनाओं के विकास के बीच एक निकट संबंध किसमें स्थापित किया जाता है? तो याद रखिएगा इसका जो आंसर होगा अनुसंधान। प्राइमरी टेट के लिए 2022 में पूछा गया प्रश्न है। अनुसंधान सोच की वृद्धि और गणितीय संकल्पनाओं के विकास के बीच एक निकट संबंध स्थापित किया जाता है, तो अनुसंधान सोच इसका आंसर होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, मौखिक उदाहरण विद्यार्थियों में किस शक्ति को विकसित करते हैं? ऑप्शन ए है विचार शक्ति, ऑप्शन बी है कल्पना शक्ति, ऑप्शन सी है तर्क शक्ति, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। साथियों यह सभी जो है मौखिक उदाहरण विद्यार्थियों में विकसित करते हैं, ऑप्शन डी इसी का इसका आंसर होगा, आ, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से क्या गणितीय शिक्षण के मूल्यांकन का आयाम नहीं है?
ऑप्शन ए है संचार, ऑप्शन बी है स्वरूप और कार्य पद्धति, ऑप्शन सी है गणित के प्रति अरुचि, ऑप्शन डी है गणितीय तर्क शक्ति। याद रखिएगा ऑप्शन बी स्वरूप और कार्य पद्धति लिया गया आंसर है व्यापम के द्वारा। तो याद रखिएगा निम्नलिखित में से क्या गणित शिक्षण के मूल्यांकन का आयाम नहीं है? तो स्वरूप और कार्य पद्धति होगा। सीजी व्यापम प्राइमरी टेट के लिए पूछा गया 2022 में पूछा गया प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित शिक्षण में सांप और सीढ़ी के खेल का उपयोग अत्यधिक उपयुक्त होगा उन अवधारणाओं को विकसित करने के लिए जो संबंधित हैं, संबंधित से है। तो याद रखिएगा ऑप्शन ए है मापन, ऑप्शन बी है संख्याओं, ऑप्शन सी है आकृतियों, ऑप्शन डी है ज्यामिति। तो याद रखिएगा सांप और सीढ़ी का खेल जो है संख्याओं से खेलने के लिए, संख्याओं को के जो अवधारणाएं हैं उसे विकसित करने के लिए यह उपयोगी खेल है, याद रखिएगा, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि एक शिक्षार्थी की बुद्धि लब्धि सौ है, हंड्रेड हो तो इसका आशय है। ऑप्शन देखिए साथियों, ऑप्शन है शिक्षार्थी प्रतिभाशाली बुद्धि का है, शिक्षार्थी की बुद्धि का स्तर उच्चतम है, शिक्षार्थी की मानसिक आयु और वास्तविक वास्तविक आयु से अधिक है, ऑप्शन डी है शिक्षार्थी की मानसिक आयु और वास्तविक आयु बराबर है। याद रखिएगा कोई यदि यदि शिक्षार्थी का बुद्धि लब्धि सौ आता है, हंड्रेड परसेंट आता है, तो याद रखिएगा शिक्षार्थी की मानसिक आयु जो है और वास्तविक आयु दोनों बराबर होगा, तभी उसकी बुद्धि लब्धि सौ आएगा। याद रखिएगा साथियों, ये बेहद इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है और यह प्राइमरी टेट 2014 के लिए पूछा गया प्रश्न है। आगे देखते हैं, गणित शिक्षण की आगमन विधि का सिद्धांत है। तो आप सभी जानते हैं आगमन विधि का हम विशेष एक वीडियो हमारे इस गणित शिक्षण के सीरीज में शामिल है, प्लेलिस्ट में जाकर जरूर देख सकते हैं। तो याद रखिएगा गणित शिक्षण की आगमन विधि का सिद्धांत ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ना है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन ए होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, निम्नलिखित में से किस क्षेत्रफल को प्रायः सभी समतल सतहों के क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए उपयोग किया जा सकता है? ऑप्शन ए है त्रिभुज का क्षेत्रफल, ऑप्शन बी है आयत का क्षेत्रफल, ऑप्शन सी है समानांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल, ऑप्शन डी है वृत्त से घिरे क्षेत्र का क्षेत्रफल। याद रखिएगा त्रिभुज के क्षेत्रफल का उपयोग सभी समतल सतहों के क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए उपयोग किया जा सकता है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन ए होगा। यह सीजी व्यापम प्राइमरी टेट 2016 में पूछा गया प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, गणित की पाठ्यचर्या का के मुख्य गुण है। ऑप्शन ए है महत्वाकांक्षी, ऑप्शन बी है सुसंगत, ऑप्शन सी है महत्वपूर्ण गणित सिखाना, ऑप्शन डी है उपरोक्त सभी। निश्चित रूप से इसका आंसर ऑप्शन डी होगा, उपरोक्त सभी। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में कौन सी सर्वाधिक सामान्य संकल्पना है? प्राकृतिक संख्याएं, पूर्ण संख्याएं, सम संख्याएं, विषम संख्याएं और देखा जाए साथियों तो सर्वाधिक सामान्य संकल्पना इसका आंसर ऑप्शन बी होगा, पूर्ण संख्याएं। क्योंकि पूर्ण संख्या किसे कहते हैं आप सभी जानते होंगे, जीरो शामिल होते हुए जो प्राकृतिक संख्याएं हैं और यह अनंत तक जाती है तो यह पूर्ण संख्याएं कहलाती है। जिसमें देखा जाए तो प्राकृतिक संख्या भी शामिल है और इसी में देखा जाए तो सम संख्या भी शामिल है और विषम संख्या भी शामिल है। इसलिए सर्वाधिक सामान्य संकल्पना पूर्ण संख्याएं हैं जिसमें यह तीनों जो है बाकी जो है शामिल है, इसलिए इसका जो आंसर होगा ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गणित की शिक्षा का मुख्य उद्देश्य है। ऑप्शन ए है विद्यार्थियों को गणित समझने में मदद करना, ऑप्शन बी है उपयोगी क्षमताओं का विकास करना, ऑप्शन सी है बच्चों की गणितीय प्रतिभाओं का विकास करना, ऑप्शन डी है ज्यामिति के प्रमेयों और उनके प्रमाणों का स्वतंत्र रूप से सृजन करना। याद रखिएगा साथियों, इसका जो आंसर होगा गणित बच्चों की गणितीय प्रतिभाओं का विकास करना इसका आंसर होगा, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा गणित शिक्षा का मुख्य उद्देश्य। आगे बढ़ते हैं, बच्चों की गलतियां सीखने में मददगार है यह विचार किसने दिया? तो याद रखिएगा यह प्रश्न जो है साथियों रिपीट हो रहा है, एक बार और पूछा गया है इसलिए हम ऊपर और शामिल कर चुके हैं। तो निश्चित रूप से इसका जो ऑप्शन होगा डी, यही इसका आंसर होगा। प्राइमरी टेट के लिए पूछा गया 2021 में शामिल है, 2021 में पूछा गया प्रश्न है। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> कक्षा चार में एक शिक्षक विद्यार्थियों को 3478 और 937 का योग करने के लिए कहता है। एक छात्र प्रश्न के उत्तर में निम्न निम्नानुसार प्रक्रिया करता है। तो याद रखिएगा एक बच्चा जो है इस प्रश्न को इस प्रकार जमाता है, देख सकते हैं तीन हज़ार चार सौ छिहत्तर को इस प्रकार रखे गए और उसके नीचे नौ सौ सैंतीस को फिर जोड़कर इस प्रकार लाया गया है इसका उत्तर। देख सकते हैं साथियों, यह प्रतिक्रिया यह दर्शाती है कि बच्चे में भी बच्चे में अभी भी कमी है। तो कौन सी चीज़ का कमी है पूछा जा रहा है। देख सकते हैं यह भी प्रश्न पूछा गया प्रश्न है साथियों प्राइमरी टेट 2021 में। तो देख सकते हैं निश्चित रूप से इसमें जो है स्थानीय मान की कमी है साथियों, ऑप्शन बी इसका आंसर होगा। स्थानीय मान की अवधारणा की कमी है। अगर स्थानीय मान की अवधारणा विकसित हो गई रहती तो निश्चित रूप से यहाँ पर तीन हज़ार चार सौ छिहत्तर को लिखने के बाद नौ सौ सैंतीस को लिखा जाता तो इकाई के नीचे इकाई से शुरू करते हुए इस प्रकार लिखा जाता, तो निश्चित रूप से बच्चे में स्थानीय मान की अवधारणा की कमी हुई है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सी सीखने की रणनीति बी एस ब्लूम द्वारा विकसित नहीं की गई है? ऑप्शन देखते हैं, विषय वस्तु का इकाइयों में विभाजन, सीखने में आने वाली कठिनाइयों का पहचानना, शिक्षकों द्वारा मास्टरी स्तर पर प्राप्त करना, ऑप्शन डी है इकाई परीक्षण का निरीक्षण। याद रखिएगा बी एस ब्लूम द्वारा विकसित की गई है, उसमें शामिल है ऑप्शन ए और बी और डी, और नहीं <clears throat> नहीं पूछा गया है इसलिए इसका आंसर होगा ऑप्शन सी। यह प्राइमरी टेट 2017 में पूछा गया प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सामान्यतः गणित सीखना कठिन होता है क्योंकि, साथियों यह भी रिपीट हुआ प्रश्न है क्योंकि और भी अन्य साल पूछा गया है, इसलिए इसका आंसर जो है देखा जाए ऑप्शन ए, इसकी प्रकृति पूर्णतः अमूर्त है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन ए होगा। आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है यह पूछा जा रहा है। तो असत्य पूछा जा रहा है, गणितीय अवधारणाएं अमूर्त होती है, गणित हमें प्रकृति के बारे में बताती है, गणितीय अवधारणाओं की क्रमबद्ध श्रृंखला होती है, गणितीय अवधारणाओं में तार्किक संबंध होता है। निश्चित रूप से पहला कथन सही है, दूसरा, ए, तीसरा कथन भी सही है और चौथा कथन भी। गणित हमें प्रकृति के बारे में बताती है, यह कथन असत्य लिया गया था आयोग के द्वारा, व्यापम के द्वारा, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन बी होगा। आगे बढ़ते हैं साथियों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिभुज के क्षेत्रफल की संकल्पना है। ऑप्शन ए है मूर्त, ऑप्शन बी है अमूर्त, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों। तो निश्चित रूप से साथियों इसका आंसर ऑप्शन सी होगा, ए और बी दोनों है। त्रिभुज के क्षेत्रफल की संकल्पना मूर्त भी है अमूर्त भी है। याद रखिएगा यह प्रश्न 2019 में <clears throat> प्राइमरी टेट के लिए पूछा गया प्रश्न है। त्रिभुज का क्षेत्रफल मूर्त और अमूर्त अवधारणा है क्योंकि इसे भौतिक रूप से मापा और सूत्र लागू दोनों किया जा सकता है। सूत्र लागू करके भी ज्ञात किया जा सकता है और भौतिक रूप से भी मापा जा सकता है, इसलिए इसका आंसर ऑप्शन सी होगा। तो साथियों ये रही आपके प्रैक्टिस के लिए टॉप 51, अ, क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछा गया है। निश्चित रूप से आपके प्रैक्टिस के लिए बेहतर साबित होगा। इस प्रकार देखते रहिए आपका अपना चैनल TEACHERSHIP। धन्यवाद साथियों।